नमसकार दोस्तों वैं स्वागत कर रही हूँ आप सबी का आपके अपने चानल आरोग ये इन्रिया स्वस्थ भारत की स्वस्थ परंपरा में मुँ में च्छाले होना आम बात है बहुत सारे रीजन्स हो सकते हैं जिनकी वजह से आपके मुँ में च्छाले होते हो अक्सर आपने देखा होगा कि सुभा उठते ही आपको फील होगा कि आपके मुँ में च्छाले हैं जिससे आपको खाना खाने में प्रॉबलम होती है। मगर घबराइए मत दोस्तों। आज के इस पैकेज में घरेलू नुस्कों से मूँ के चाले कैसे ठीक करें। हम आपको इसी की जानकारी देने के लिए आए हैं। सबसे पहले जानते हैं कि आखिर मूँ में चाले होते क्यों हैं। पेट में गर्मी होने के कारण आपके मूँ में चाले हो सकते हैं। अगर आपके पेट में गर्मी हैं तो आपके मूँ में चालू का होना नॉमल सी बात है। कई बार तो आपके मूँ में बहुत सारे छाले हो जाते हैं, एक छाला तो बंदा सहन भी कर सकता है, बट इतने सारे छाले सहन कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है, तो अगर आपके पेट में गर्मी है, तो ज्यादा से ज्यादा पानी पीजिए, जिन लोगों को regular मसालेदा खाने की आदत होती है, उनके मूँ में चाले कम होते हैं, बट अगर आपको मसालेदार खाना सूट नहीं करता है, और फिर भी आप खाते हैं, तो आपके मूँ में चाले होने के chances बढ़ जाते हैं, तो अगर आप मसालेदार खाना खा भी रहे हो तो प्रॉपर पानी पीजि और पेट की गर्मी को बाहर निकालिए। हाँ एक रिजन ये भी हो सकता है कि स्मोकिंग और ड्रिंकिंग की वजह से भी छाले हो जाते हैं। वैसे बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो इस बात को नहीं मानेंगे पर ये 100% सच है। इन चीजों की वजह से भी पेट में गर्म जाए तो मूँ में चाले होने के ज्यादा चांसे बढ़ जाते हैं। दांत ना साफ करने से दांतों में गंदगी हो जाती हैं जिससे आसपास के एरिया दूशित हो जाते हैं। ऐसे में गंदगी के आसपास चाले हो जाते हैं। मूँ के चाले ठीक करने की वैसे तो मार्कि पान एक सौ प्रतिशत दमदार इलाज है मूँ के छालों को कम करने के लिए पान में कथा होता है जो मूँ को ठंडा रखता है ऐसे में मूँ के छाले कम होते हैं आप छालों के टाइम पान में सिर्फ कथा डलवा कर भी खा सकते हैं ध्यान रखें कि पान को सीधा ना खाएं उ उसी तरह मूँ के छालों को भी कम करने में मदद करता है। चालों को ठीक करने के लिए उन पर बरफ लगाना भी एक बेस्ट आपशन है। बस पानी में हल्दी को मिला लें और इसके गरारे कर लिजिए। आरोग ये इंडिया स्वस्थ भारत की स्वस्थ परंपरा को धन्यवाद.